नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और पिछले वीडियो में हमने बैंक निफ्टी के 15 मिनट चार्ट में समझा था, यहाँ से जो डिक्लाइन शुरू हुआ है, शार्प डिक्लाइन, उसका हमने काउंटिंग देने की कोशिश की थी, जहाँ पे ये हमारी रिट्रेसमेंट रेंज थी, रेजिस्टेंस रेंज, इसके ऊपर ट्रेड करता है तो पॉजिटिव थे, अदरवाइज हम यहाँ से डिक्लाइन ही एक्सपेक्ट कर रहे थे। ये थ्री के अंदर वन टू थ्री फोर और फाइव इस तरीके से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। अब यहाँ पे फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग हमें देखने को मिला। देखिए ये जो हम एनालिसिस करते हैं वो एडवांस में करते हैं, कल के लिए करते हैं, राइट। लेकिन ओपनिंग के बाद हो सकता है सिनेरियो चेंज भी हो जाए। यहाँ पे फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग के साथ एक शार्प बाउंस हमें देखने को मिला जिसने 38% को भी ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, telegram चैनल में हमने जो जो अपडेट दी है उसको आज समझने की कोशिश करेंगे स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पे ओपनिंग से पहले ये रेजिस्टेंस रेंज थी जिसमें कोई भी चेंजेस नहीं था, राइट। उसके बाद निफ्टी कल हमने वीडियो में डिस्कस ही नहीं किया था, उसको हम इग्नोर कर रहे थे। और बैंक निफ्टी में जो है ये बाउंस शार्पली हो रहा था, ये 38% के आसपास ट्रेड कर रहा था, राइट। तो हमने यहाँ पे मेंशन किया था कि ये जो है इसके ऊपर ट्रेड भी अगर करता है, 38% के ऊपर ट्रेड भी करता है तो भी हम बैंक निफ्टी में पॉजिटिव तो है ही नहीं। जब भी हमें करेक्टिव बाउंस मिलेगा हम सेलिंग की सोचेंगे, राइट। और यहाँ पे हमने नौ बज के इकतीस मिनट पर एक छोटा सा वीडियो बनाए के यहाँ पे शेयर भी किया था, जहाँ पे मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी कि कोई एक करेक्टिव बाउंस हमें दिखता है तो वहाँ पे हम आ, सेल का प्लान करेंगे। और उसके बाद डायरेक्टली हमें दस बज के फोर्टी थ्री मिनट में उस तरीके का पैटर्न देखने को मिला, जहाँ पे ये क्लियरली यहाँ से जो शार्प बाउंस है ये ए, फिर उसके बाद थ्री वेव डिक्लाइन बी, यहाँ इसके नीचे तो ये एक इरेगुलर करेक्शन बना और उसके बाद ये हमारी सेलिंग रेंज बन रही थी, राइट। ये हमारी रेजिस्टेंस रेंज या सेलिंग रेंज है और फिर से बैंक निफ्टी लो के नीचे जा सकता है क्योंकि ये एक इरेगुलर करेक्शन बन रहा था, राइट। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ध्यान से समझना, जो पिछले वीडियो में हमने 23 टू 38% निकाला था वो तो आपको यहाँ पे दिखेगा ही नहीं। मैं उसको इम्पोर्टेंस अभी लाइव मार्केट में दे ही नहीं रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास एक पैटर्न बन चुका है। वो जो रेंज हमने निकाली थी वो एडवांस में निकाली थी, हमें नहीं पता था कि नेक्स्ट डे क्या होने वाला है, राइट। वो हमारा एडवांस प्लानिंग था। लेकिन अब लाइव मार्केट में एक पैटर्न ऑलरेडी करेक्टिव पैटर्न हमें दिख रही है चार्ट पे, तो हम उसी पे फोकस करेंगे और पैटर्न के हिसाब से ये रेजिस्टेंस रेंज जो हमने निकाली थी ये ए और बी के बाद ये सी की प्रोजेक्शन रेंज है, राइट। तो यही हमारी सेलिंग रेंज थी, राइट। और उसके बाद यहाँ पे भी हमने कंफर्मेशन के लिए एक और भी चार्ट शेयर किया था कि जो भी आ, सेफ खेलना चाहते हैं, राइट, कुछ सेफ ट्रेडर जो होते हैं तो इस रेंज में शॉर्ट ना करके एक बार जब ये 38% को, इस पूरे बाउंस का 38% को ब्रेक करे तब वो शॉर्ट कर सकते हैं, मतलब कि कंफर्मेशन का वेट कर सकते हैं, राइट। एक बार ये 38% से बाउंस किया, वापस 123% तक गया, लेकिन वहाँ से फिर से हमें एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिल गया, राइट। ये ऑलमोस्ट फिर से नए लो के आसपास आ चुका था मार्केट क्लोज होते होते। तो एक बहुत ही बढ़िया डिक्लाइन हमें यहाँ से देखने को मिल चुका। यहाँ पे हमारा एक ही ट्रेड बना पूरे दिन में, लेकिन वो एक ट्रेड जो है काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पे देखने को मिला। अब ज़्यादातर लोग यहाँ पे गलती क्या करते हैं, इस एग्जाम्पल को अगर हम समझने की कोशिश करें, यहाँ पे ये बैंक निफ्टी का जो एग्जाम्पल है, ये शार्प बाउंस जो हमें देखने को मिला, जब भी ये 38% को ब्रेक कर देता है उसके बाद ये डिक्लाइन भी देखने को मिला। तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग इस बाउंस में पॉजिटिव हो जाते हैं क्योंकि 38% को भी इसने ब्रेक कर दिया, जो हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था उसको, राइट। तो यहाँ पे पॉजिटिव हो जाते हैं, जैसे ही पॉजिटिव होते हैं यहाँ से एक शार्प डिक्लाइन, राइट। तो इसके नीचे ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉप लॉस रखते हैं, वो स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाने के बाद यहाँ या फिर यहाँ पे लो के ब्रेक हो जाने के बाद शॉर्ट में एंट्री लेते हैं कि मार्केट नेगेटिव ही है। और यहाँ पे जब शॉर्ट में एंट्री लेते हैं तो वहाँ पे भी स्टॉप लॉस जो है वो उनका हिट हो जाता है, राइट। तो इसीलिए मैं प्रीफर क्या करता हूँ, जब भी हमें कोई करेक्टिव पैटर्न नहीं मिलती, राइट, करेक्टिव पैटर्न जब तक नहीं दिखती तब हम तब तक हम ट्रेड नहीं लेंगे। जैसे यहाँ पे शार्प बाउंस के बाद अगर ये यहाँ पे शार्प डिक्लाइन किया है, शार्प डिक्लाइन भी किया है, हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे, और 23 टू 38% जो हमने रेंज निकाली थी उसके थोड़ा ऊपर से ही ये किया है, लेकिन यहाँ पे पैटर्न ही कुछ ऐसी नहीं थी कि हमें यहाँ पे एंट्री मिले, राइट। कोई हमारी इंडिकेटिव पैटर्न नहीं थी कि वहाँ पे हम एंट्री ले सके। तो ये मूव में हमें कुछ नहीं करना है, भले ही ये यहाँ से शार्प डिक्लाइन कर दे और 200-300 पॉइंट का डिक्लाइन कर दे तो वो हमें मिस करना होगा, राइट, क्योंकि हमें यहाँ पे कोई आइडेंटिफिकेशन नहीं मिला कि जहाँ पे हम एंट्री ले सके, तो इसको हमें छोड़ देना होगा। लेकिन अगर हमने यहाँ पे पूरा मूव को छोड़ दिया और मार्केट यहाँ से बाउंस किया तो मार्केट ने हमने यहाँ पे एक और मौका दिया, ये एक इरेगुलर करेक्शन बना और इस रेंज में हमें आराम से शॉर्ट करने का मौका दिया और वहाँ से शार्प डिक्लाइन भी हमें देखने को मिला, राइट। तो जो भी एनालिसिस हम एडवांस में करते हैं उस एनालिसिस के हिसाब से नेक्स्ट डे किस तरीके से ओपनिंग के बाद बिहेव करता है, हमें शांति से पैटर्न को समझना है और उसके हिसाब से ट्रेड प्लान करना है। हो सकता है कि 2-3 सेशन हमें कोई ट्रेड भी ना मिले, राइट। कई बार होता क्या है कि ये जो हम रेजिस्टेंस रेंज निकालते हैं उस रेजिस्टेंस रेंज में जाता भी है, लेकिन करेक्टिव बाउंस जो है वो क्लियरली नहीं होता, एक शार्प बाउंस हो जाता है और उसके बाद ये शार्प डिक्लाइन भी कर देता है। तो शार्प बाउंस जो है हमें करेक्टिव पैटर्न लगता नहीं है, तो हम वहाँ पे उस केस में एंट्री नहीं लेते हैं और वो मूव जो है हमें मिस करना पड़ता है। तो हो सकता है कि इस तरीके के मूव मिस कर जाए, लेकिन उस तरीके के मूव में जैसे यहाँ पे हुआ तो इस तरीके के मूव में यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे कुछ लोग एंट्री कर लेते हैं, वो सबसे बड़ी गलती होती है। जो हमारा ट्रेड सेटअप होता है कि रेजिस्टेंस रेंज में करेक्टिव बाउंस जब तक हमें ना दिखे तब तक हमें एंट्री नहीं लेनी चाहिए, राइट। ओवरऑल भी अगर हम देखें बैंक निफ्टी का टू ओवर चार्ट, तो सबसे पहले यहाँ पे शॉर्ट में हमने एंट्री कब प्रीफर की थी, यहाँ पे, राइट, फिर उसके बाद यहाँ पे, लेकिन दोनों ही जगह पे हमने प्रॉफिट बुक नहीं किया था। उसके बाद ये हमने प्रिडिक्ट किया था कि एक और एबीसी बन के यहाँ से फिर ये डिक्लाइन कर सकता है, राइट। तो यहाँ पे हम एंट्री प्रीफर करते हैं, राइट, जहाँ पे ये करेक्टिव बाउंस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो रहा है और वहाँ से हमें लगता है कि डिक्लाइन होगा। हालांकि ये यहाँ से ज़्यादा मूव हो गया, मैनिपुलेशन भी हो सकता है। एक और वीडियो जैसा मैंने डिस्कस किया था कि वीकेंड में एक मैनिपुलेशन के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, तो वो वीडियो कल आ जाएगा। चार्ट जो है ऑलरेडी प्रिपेयर कर दिए है, तो कल मैं उसका रिकॉर्डिंग भी कर दूंगा। और उसके बाद यहाँ से हमें एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिला है। तो अभी ये टू ओवर चार्ट देखें तो ये ए ओवर वन और ये बी ओवर टू के बाद सी ओवर थ्री का अगर हम प्रोजेक्शन निकाले तो ये प्रोजेक्शन रेंज निकल के आ रही है forty three thousand five forty one से लेके forty two thousand eight eighty seven। इस रेंज में एटलीस्ट ये डिक्लाइन कर सकता है। इस पूरे डिक्लाइन का रिट्रेसमेंट अगर हम निकालते हैं तो ये इमीडिएट रेजिस्टेंस रेंज है अभी बैंक निफ्टी के लिए। इस रेंज में अगर अभी भी करेक्टिव बाउंस करता है तो वहाँ पे अभी भी हम शॉर्ट कर सकते हैं और ये मिनिमम टारगेट रेंज है। क्या इस रेंज में आने के बाद ये फिर से बाउंस कर सकता है? उसके लिए हमें इसको हायर टाइम फ्रेम में देखना होगा। अगर मैं आपको हायर टाइम फ्रेम की बात करूं तो वहाँ पे आपको सिनारियो थोड़ा सा स्कैरी लगेगा, क्योंकि ये अगर बैंक निफ्टी का वीकली चार्ट देखे तो यहाँ से sixteen thousand double one six से जो बाउंस शुरू हुआ है उसका इम्पल्स हमें कंप्लीट लग रहा है, राइट। ये इम्पल्स जो है वो कौन सा इम्पल्स है उसको देखने के लिए हमें मंथली में जाना होगा। लेकिन ये कोई भी इम्पल्स हो, राइट, ये वन हो, फाइव हो, थ्री हो, कोई भी हो, लेकिन एटलीस्ट कोई भी इम्पल्स कंप्लीट होने के बाद ये 23 टू 38% की रेंज में तो एटलीस्ट डिक्लाइन ये देता है, एक करेक्टिव डिक्लाइन देता है। अगर 23% भी अगर मान के चले तो वो भी कहाँ पे आ रहा है, 39,229, जो यहाँ से बहुत नीचे है, राइट। तो यहाँ से एक बहुत बड़ा डिक्लाइन भी पॉसिबल है। हो सकता है 23 टू 38% की रेंज में हमें 39,229 से लेके 34,812 की रेंज में भी एक डिक्लाइन हमें बैंक निफ्टी में दे, देखने को मिल सकता है। हम क्या करेंगे, हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। अभी के लिए ये रेजिस्टेंस रेंज है और इस रेंज में करेक्टिव बाउंस करता है तो अभी भी शॉर्ट कर सकते हैं। अभी के लिए इमीडिएट जो हमारा टारगेट रेंज वो ये है। जब भी इस रेंज में आ जाएगा हम क्या करेंगे, यहाँ से जो डिक्लाइन है उसका रिट्रेसमेंट निकालेंगे 23 टू 38%, राइट।
तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो डे टू डे अपडेट के लिए Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स जो है टाइम टू टाइम मिलती रहे। और अगर आप telegram चैनल या फिर ELLIOTT WAVE VIDEO COURSE में जुड़ने के लिए इंटरेस्टेड है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिल जाएगा या तो फिर इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।